200 करोड़ रुपए की ठगी से जुड़े मनी लॉन्ड्रिंग मामले में आज पहली बार सुकेश चंद्रशेखर और जैकलीन फर्नांडीज का आमना सामना हुआ। मनी लॉन्ड्रिंग मामले में मंगलवार को सुकेश चंद्रशेखर को पटियाला हाउस कोर्ट में पेश किया गया, जहां इस मामले में पहली बार उसका सामना जैकलीन फर्नांडीज से हुआ। कोर्ट में सुनवाई के दौरान दोनों कोर्ट रूम में ही मौजूद रहे और इस दौरान बहस होती रही। पटियाला हाउस कोर्ट में अभिनेत्री जैकलीन ने विदेश जाने की इजाजत मांगी है, जिस पर कोर्ट 22 दिसंबर को सुनवाई करेगा। कोर्ट में मामले की सुनवाई शुरू होते ही ईडी की तरफ से पेश वकील ने कहा, सुकेश चंद्रशेखर ही इस मामले में मास्टरमाइंड है। ईडी के वकील ने कोर्ट को इस मामले की पुरानी कहानी बताई और कहा कि सुकेश के पास से तिहाड़ में कई सारे मोबाइल भी मिले हैं। पब्लिक प्रोसिक्यूटर ने कहा कि सुकेश ने पीड़िता को पहला फोन लैंडलाइन से किया था, जिससे 200 करोड़ की ठगी की थी। सुकेश ने स्वीकार किया था कि सत्तावन करोड़ रुपए अदिति सिंह ने लिया, लेकिन जांच में पुलिस ने पाया कि उसने 80 करोड़ लिया था। हालांकि सुकेश के वकील ने ईडी के वकील के आरोप पर आपत्ति जताई। ईडी के वकील ने सुकेश के बयान पढ़कर कोर्ट में सुनाया कि सुकेश ने बताया था कि रकम का उपयोग जेल अधिकारियों और, और बी मोहन राज को गिफ्ट घर भेजने के लिए किया गया था। सुकेश का कहना है कि मोहन राज द्वारा महंगी कारें और लैम्बोर्गिनी कार आदि खरीदी गई। कुल 26 कारें खरीदी गई।